Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Gents half sweater, full sweater, jacket, ladies sweater, cardigan, कोटी, बच्चों के ऑल प्रोजेक्ट, कैप आदि में बन के देखिए। बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आया है। ये हमारे पैटर्न का फ्रंट साइड है और ये देखिए ये हमारे पैटर्न का बैक साइड है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने फोर के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस हमने फाइव फंदे एक्स्ट्रा डालने। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। न्यू वीडियोज की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना न भूलें। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, तीन फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा। अब नेक्स्ट इन्हीं चार फंदों का प्रोसेस रिपीट करेंगे। धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, धागा पीछे, एक फंदा सीधा। अब नेक्स्ट सेम प्रोसेस रिपीट होगा। धागा अपनी साइड, एक दो तीन, तीन फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा। लास्ट में देखिए तीन फंदे उल्टे आ जाएंगे और एक फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे। अब नेक्स्ट हम तीन फंदे सीधे बुनेंगे, एक दो तीन, तीन फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे।
लास्ट में एक फंदा उल्टा आ जाएगा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो। थर्ड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे, धागा पीछे कर लेंगे। अब देखिए नेक्स्ट देखिए जो सीधा फंदा है इसकी चेन में आएंगे, फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल छोड़ेंगे और ऐसे ही देखिए जो थर्ड होल दिखाई दे रहा है इसमें ऐसे सिलाई डालेंगे और एक मीडियम लूज फंदा बना लेंगे इस तरीके से। फिर नेक्स्ट फंदा सीधा आ जाएगा। फिर उसी होल में हम सिलाई डालेंगे और एक और मीडियम लूज फंदा बना लेंगे। ये देखिए अब नेक्स्ट हम सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे। धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, धागा पीछे करेंगे। अब नेक्स्ट देखिए जो सीधा फंदा है इसकी चेन में आएंगे, फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल छोड़ेंगे, थर्ड होल में हम सिलाई डालेंगे, एक मीडियम लूज फंदा बनाएंगे इस तरीके का। फिर एक फंदा सीधा आ जाएगा, ये देखिए। फिर उसी होल में हम सिलाई डालेंगे, एक और मीडियम लूज फंदा बनाएंगे, ये देखिए। अब नेक्स्ट हम सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे। तीन फंदे उल्टे, एक फंदे में हमारा पैटर्न आ जाएगा। धागा अपनी साइड, लास्ट में तीन फंदे उल्टे और एक फंदा सीधा आएगा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए फोर्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे, तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, तीन फंदे सीधे, धागा अपनी साइड। अब देखिए जो एक्स्ट्रा फंदा है इसको हम बिना बुने उतारेंगे, फिर नेक्स्ट फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर नेक्स्ट एक्स्ट्रा फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, फिर धागा पीछे। अब नेक्स्ट हम सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे। तीन फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, एक्स्ट्रा फंदा हमने बिना बुने उतार लेना है। फिर नेक्स्ट फंदा हमने उल्टा बुनना है, बुना हुआ फंदा, फिर नेक्स्ट एक्स्ट्रा फंदा बिना बुने उतारेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, एक्स्ट्रा फंदा बिना बुने, नेक्स्ट फंदा उल्टा, फिर देखिए जो नेक्स्ट फंदा है इसको भी हम बिना बुने उतारेंगे। धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो। अब फिफ्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए जो नेक्स्ट उल्टा फंदा है और ये जो एक्स्ट्रा फंदा है इन दोनों को एक साथ बुनेंगे। तो सीधी साइड से सिलाई डालेंगे, दो का एक करेंगे, एक एक्स्ट्रा फंदा और एक बुना हुआ फंदा। फिर नेक्स्ट एक फंदा सीधा आएगा। अब नेक्स्ट देखिए जो एक्स्ट्रा फंदा है और ये उल्टा फंदा, इन दोनों को एक साथ बुनेंगे। तो इस तरीके से इस फंदे को ऐसे पलटाएँगे और दो का एक करेंगे। तो बैक साइड की तरफ से दोनों फंदों में सिलाई डालेंगे, दो का एक कर लेंगे। ये देखिए धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे करेंगे। अब नेक्स्ट देखिए जो फंदा है ये उल्टा, इसको और ये एक्स्ट्रा फंदा, इन दोनों को एक साथ बुनेंगे। तो सीधी साइड से सिलाई डालेंगे, दो का एक करेंगे, फिर एक फंदा सीधा। अब नेक्स्ट हमने दो फंदे एक साथ बुनने, एक एक्स्ट्रा फंदा और एक बुना हुआ फंदा। तो देखिए जो एक्स्ट्रा फंदा है इसको ऐसे पलटाएँगे और देखिए एक्स्ट्रा फंदा बुना हुआ फंदा एक साथ बुनेंगे। तो बैक साइड की तरफ से सिलाई डालेंगे और दो का एक करेंगे, एक फंदा उल्टा। नेक्स्ट देखिए एक एक्स्ट्रा फंदा बुना हुआ फंदा एक साथ बुनेंगे, सीधी साइड से सिलाई डालेंगे, दो का एक करेंगे, फिर एक फंदा सीधा। नेक्स्ट फंदा इस तरीके से पलटाएँगे एक्स्ट्रा फंदे को और देखिए एक्स्ट्रा फंदा और बुना हुआ फंदा दोनों को एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे। लास्ट में हमारे दो फंदे उल्टे और एक फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से सिक्स रो, सिक्स रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे करेंगे। अब रॉन्ग साइड से हमने सिक्स रो को सीधा बुनते हुए कंप्लीट करना है। सेम प्रोसेस को रिपीट करते जाएँगे और रॉन्ग साइड से हम अपनी सिक्स रो कंप्लीट करेंगे।
ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी सिक्स रो कंप्लीट हो गई। फ्रंट साइड से देखिए सेवंथ रो, सेवंथ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। सेवंथ रो को हमने फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। रॉन्ग साइड से जो एट्थ रो आएगी उसको हम सेकंड रो की तरह बुनेंगे। इन्हीं छह सिलाइयों के पैटर्न को हमने बार बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.